अस्सलाम वालेकुम। चलिए जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा जो टॉपिक है वो हमने कल जो है ना थाइमस देखा था, तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो immunology cellular components हम स्टार्ट करने लगे हैं। Immunology cellular components, उसमें जो सबसे पहला हमारा टॉपिक आता है वो आता है innate immunity versus adaptive immunity। इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है, ये चीज़ें क्या होती हैं, तो पहले हम इसको देखेंगे। सबसे पहले आप इसकी डेफिनेशन देख लें कि ये innate immunity क्या होती है, adaptive immunity की definations क्या होती हैं। तो वो कहता है आपके पास जो innate immunity होती है, innate immunity आपकी natural immunity होती है, वो इसको बोलता है ये आपकी natural immunity होती है, प्लस ये आपकी नॉन स्पेसिफिक होती है, प्लस ये क्या होती है आपकी non specific immunity होती है। क्या मतलब है इन दो बातों का? Natural immunity का मतलब ये है कि ये जब ये एक डिफेंस सिस्टम है, ये immunity वो वाली immunity है कि जब कोई इंसान, कोई ऑर्गेनिज्म पैदा होता है तो ये उसके बॉर्न के वक्त, उसके पैदा होने के वक्त ये immunity उसके उसके उसमें होती है। ये natural immunity होती है, ये ऑटोमेटिक खुद ब खुद होती है और पहले से होती है। जब एक बच्चा पैदा होता है, कोई ऑर्गेनिज्म पैदा होता है, तो ये immunity उसके अंदर मौजूद होती है, पहले से ही मौजूद होती है। तो इसको इसलिए बोलते हैं कि ये innate immunity होती है। और ये क्या होती है? Non specific. Non specific का मतलब क्या है? नॉन स्पेसिफिक ये है कि ये किसी स्पेसिफिक pathogen के लिए स्पेसिफिक नहीं होती, बल्कि इसने let's suppose that कि ये बॉडी है तो बाहर से कोई भी pathogen ने एंट्री की है, किसी भी एंटीजन ने, किसी भी ऑर्गेनिज्म ने जो कि जर्म्स थे, खतरनाक थे हमारी बॉडी के लिए, उन्होंने जैसे ही एंट्री की है तो आपका ये innate immunity क्या हो जाएगी, एक्टिव हो जाएगी। मतलब कोई भी आपका इस शक्ल का कोई pathogen आ रहा है, आपका आपका जो है ना इस शक्ल का कोई pathogen आ रहा है, आपका इस शक्ल का pathogen आ रहा है, इस शक्ल का आ रहा है, जो भी pathogen अंदर एंट्री करेगा आपका innate सिस्टम जो है ना एक्टिव हो जाएगा और ये जाकर उसके खिलाफ एक्शन करेगा और उसकी क्या कर देगा, किलिंग कर देगा। मतलब ये कोई स्पेसिफिक नहीं है कि स्पेसिफिक ऐसे नहीं होता कि स्पेसिफिक एंटीजन के खिलाफ स्पेसिफिक एंटीबॉडी बने, स्पेसिफिक एंटीजन के खिलाफ स्पेसिफिक एंटीबॉडी बने, ऐसा कोई सीन नहीं होता, बल्कि ये क्या होता है, नॉन स्पेसिफिक होता है। दो चीज़ें, पहले ये क्या होती है, नेचुरल होती है, मतलब जैसे ही कोई ऑर्गेनिज्म पैदा होता है तो ये जब पैदा होता है तो उसमें ये immunity मौजूद होती है। और दूसरा ये क्या होती है, नॉन स्पेसिफिक होती है, मतलब ये किसी भी किस्म का कोई pathogen आएगा तो ये उसको बस मार देंगे। इनका काम है कोई भी pathogen आए, जिस भी शक्ल का हो, कुछ भी हो, इनका काम है कि जाके उनको मार देना है। नॉन स्पेसिफिक, किसी चीज़ के लिए ये स्पेसिफिक नहीं है, ठीक है। तो I hope so that कि आपको innate immunity की डेफिनेशन समझ आ गई होगी। एक तो ये नेचुरल होती है और दूसरी ये नॉन स्पेसिफिक होती है। ये दो चीज़ें आप याद रखें बस।
उसके बाद नेक्स्ट देखें, यहाँ तक समझ आ गया। अगर यहाँ तक कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट हमारे पास है adaptive immunity. So adaptive immunity क्या होती है? वो कहते हैं adaptive immunity, जैसा कि नाम जाहिर कर रहा है, ये वो immunity है जो कि एक ऑर्गेनिज्म जो है ना उसको अडॉप्ट करता है। क्या करता है? अडॉप्ट करता है। Let's suppose कि कोई ये, ये मतलब ब्लड बॉर्न नहीं होती, ये आपके नेचुरल नहीं होती कि जैसे ही बच्चा पैदा हुआ, कोई भी ऑर्गेनिज्म पैदा हुआ तो उसके अंदर मौजूद नहीं होती, बल्कि ये अडॉप्ट होती है। जैसे कि अगर अल्लाह ना, अल्लाह ना करे किसी को कोविड हो गया तो कोविड होने की शक्ल में तो वो क्या करेगा, कोविड के खिलाफ क्या करेगा, एंटीबॉडीज बनाएगा। आपका जिस्म क्या बनाएगा, एंटीबॉडीज। मतलब जब ये, ये आपकी कोविड अंदर जिस्म में दाखिल हुआ था तो पहले से आपके जिस्म के अंदर जो है ना immunity नहीं थी कोविड के खिलाफ, बल्कि जैसे ही आपने कोविड को देखा तो आपने कोविड के खिलाफ एंटीबॉडी बनाई और इसके लिए immunity को क्या कर लिया, अडॉप्ट कर लिया। तो इस तरह की जो immunity आप अडॉप्ट करते हैं उसे क्या बोलते होते हैं, adaptive immunity बोलते होते हैं। और दूसरा ये क्या होती है, स्पेसिफिक होती है। जबकि आपकी innate immunity क्या थी, non specific. ये स्पेसिफिक होती है कि स्पेसिफिक एंटीजन के खिलाफ आपकी स्पेसिफिक एंटीबॉडी बनेगी। वही बात कि अगर, अगर आपकी एंटीजन इस शक्ल की है तो आपकी एंटीबॉडी इस शक्ल की बनेगी, आपकी एंटीजन इस शक्ल की है तो आपकी एंटीबॉडी इस शक्ल की बनेगी। फिर अगर वो इस शक्ल की है तो आपकी भी वो इसी शक्ल की ही आपकी एंटीबॉडी बनेगी। मतलब क्या होती है कि स्पेसिफिक एंटीजन के खिलाफ स्पेसिफिक एंटीबॉडी बनेगी। ये नहीं कि तमाम pathogens, जो भी पैथोजन आया उसके खिलाफ एक ही एक्शन नहीं करना। वो काम किसका था, innate immunity का। यहाँ ये काम नहीं है, यहाँ ये है कि स्पेसिफिक एंटीजन है तो स्पेसिफिक शक्ल की एंटीबॉडी बनेगी, स्पेसिफिक एंटीजन तो स्पेसिफिक शक्ल की एंटीबॉडी बनेगी, स्पेसिफिक एंटीजन है तो उसके स्पेसिफिक किस्म की एंटीबॉडी बनेगी, स्पेसिफिक एंटीजन स्पेसिफिक एंटीबॉडी। तो ये एक तो ये अडाप्ट करता होता है, ठीक है। तो दूसरा ये कि ये क्या होती है, स्पेसिफिक होती है। बस ये याद कर लें आप, सिंपल सी वही चीज़ रिपीट कर रहा हूँ कि आपकी innate immunity नेचुरल होती है प्लस non specific होती है, जो याद करने की चीज़ें हैं। और आपकी adaptive immunity क्या होती है, अडाप्टिव होती है, नेचुरल नहीं होती। और दूसरा क्या होती है, स्पेसिफिक होती है कि स्पेसिफिक एंटीजन के खिलाफ स्पेसिफिक क्या बनती होती है, एंटीबॉडी बनती होती है, ठीक है। अब हम बुक से देखते हैं कि ये बुक पे क्या लिखा हुआ है। देखिए अब ये कहता है दूसरे नंबर पर कि innate immunity के सबसे पहले components बता रहा है कि innate immunity में कौन कौन से components होते हैं। तो innate immunity बता रहा है neutrophils हो गया, Macrophages हो गया, यानी इम्यून सेल्स बता रहा है कि न्यूट्रोफिल इम्यून सेल हो गया, आपके Macrophages इम्यून सेल्स हो गए। आपको पता है Macrophages क्या होते हैं, एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स होते हैं, या ये फेगोसाइटिक एक्टिविटी इनकी होती है। ये चीज़ों को क्या करते होते हैं, फेगोसाइटोसिस, ये चीज़ों को इंगल्फ करते हैं और इंगल्फ करके प्रेजेंट। याद करें कि ये पैथोजन था आपका, मैक्रोफेज था, यहाँ से कोई भी एंटीजन इसके अंदर दाखिल हुआ था, उसने इसको क्या किया था, फेगोसाइट किया था, फेगोसाइट यानी इंगल्फ कर लिया था। इंगल्फ करने के बाद वो यहाँ पे इसको प्रेजेंट कर रहा था टी सेल्स को, किनको, टी सेल्स को, और टी सेल्स फिर बी सेल्स को, बी सेल्स फिर प्लाज्मा सेल्स को देते हैं। ये मैंने कल परसों डायग्राम बताई थी कि जो इंपॉर्टेंट सी डायग्राम है। प्लाज्मा सेल्स फिर एंटीबॉडीज बनाते हैं और यही एंटीबॉडीज जाके इस पैथोजन को किल कर देते हैं। याद रखें कि ये वाली डायग्राम immunology की जान है कि कोई भी पैथोजन आपकी अगर बॉडी में एंट्री करता है तो उसको आपके Macrophages फेगोसाइट कर लेते हैं, इंगल्फ कर लेते हैं, फिर उसको प्रेजेंट करते हैं यहाँ पर, इसलिए इनको एंटीजन प्रेजेंट प्रेजेंटिंग सेल कहते हैं। जो भी एंटीजन आएगी उसको ये इंगल्फ करेंगे, फिर उसको प्रेजेंट करेंगे, इसलिए इनको एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स कहते हैं। किसको ये प्रेजेंट करेंगे? टी सेल्स को। टी सेल्स बी सेल्स को एक्टिव करेंगे, बी सेल्स प्लाज्मा सेल्स को एक्टिव करेंगे, प्लाज्मा सेल्स एंटीबॉडीज बना देंगे और यही एंटीबॉडीज जाके इसी pathogen को जाके क्या कर देगी, किल कर देगी। ये मैंने वैसे पढ़ाया हुआ है तो मैंने फिर भी मतलब आपको समझा दिया है कि ये Macrophages क्या होते हैं, फेगोसाइटिक एक्टिविटी होती है और ये एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स होते हैं, इनकी ये वाली एक्टिविटी होती है। ठीक है, तो नेक्स्ट हमारे पास क्या है, नेक्स्ट हमारे पास मोनोसाइट है। नेक्स्ट हमारे पास मोनोसाइट है। अब मोनोसाइट का काम क्या होता है? मोनोसाइट और कुछ भी नहीं होते, मोनोसाइट इम्यून सेल्स हैं जो आपके ब्लड के अंदर जो है ना, ये एक से तीन दिन तक आपके ब्लड में रहते हैं, फिर वहां से ये कहाँ इंटर हो जाते हैं, आपके टिश्यूज में इंटर हो जाते हैं। और जब ये आपके टिश्यूज में इंटर हो जाते हैं, अब इनको क्या बोलते होते हैं, इनको अब Macrophages बोलते होते हैं। सिंपल सी बात है कि आपके Monocytes इम्यून सेल्स होते हैं और ये ब्लड के अंदर वन टू थ्री डेज तक रहते हैं, उसके बाद ये आपके टिश्यूज में दाखिल हो जाते हैं। जब ये आपके टिश्यूज में दाखिल हो जाते हैं तब इनको हम क्या बोलते हैं, Macrophages बोलते होते हैं। ठीक है, सिंपल सा कंसेप्ट था Monocytes के बारे में, थोड़ा सा मैंने कहा समझा दूं। तो इसके बाद हमारा क्या है, Dendritic cells. Dendritic cells भी और कुछ नहीं है, ये आपके क्या होते हैं, Macrophages ही होते हैं। क्या होते हैं, Macrophages होते हैं। लेकिन Dendritic cells क्या होते हैं? Dendritic cell antigen presenting cells होते हैं, लेकिन फाउंड कहां पर होते हैं, आपकी स्किन में। मतलब अगर आपके एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स जो कि Macrophages हैं, अगर ये स्किन में मौजूद हो तो इनको Dendritic cells कहेंगे। It does mean that dendritic cells और कुछ भी नहीं है, बल्कि क्या है, Macrophages हैं, लेकिन वो वाले Macrophages जो आपकी स्किन में मौजूद हैं, इसीलिए इनको क्या बोलते हैं, Dendritic cells बोलते हैं। ऑफ कोर्स Macrophages क्या होते हैं, एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स होते हैं। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्या है, Natural killer cells. अब अब देखें Natural killer cells के बारे में, ये भी इम्यून सेल्स होते हैं, इनके बारे में बता रहा है कि लिम्फाइड ओरिजिन रखते हैं। मतलब क्या बता रहा है कि जैसे आपके टी lymphocytes, बी lymphocytes, ये lymphocytes है, लिम्फाइड ओरिजिन है, तो इसी तरह आपके Natural killer cells भी lymphocytes की तरह के lymphocytes ही होते हैं, लिम्फाइड ओरिजिन होता है। इसके बाद कंप्लीमेंट, कंप्लीमेंट सिस्टम मुकम्मल एक टॉपिक है, इसको हम डिटेल में आगे वाले लेक्चर्स में करेंगे जाके। बस आप इधर ये या, याद रख लें कि कंप्लीमेंट जो है ना ये innate immunity का क्या ना ये कंपोनेंट होता है। इसके बाद फिजिकल एपिथेलियल बैरियर्स यानी स्किन वगैरह हो गया, और इसके बाद सिक्रेटेड एंजाइम्स लाइक आपके टेयर्स में जो एंजाइम्स होते हैं, और इसके अलावा आपकी जो स्किन ऑयल होता है, आपकी ये कभी कभी स्किन के ऊपर म्यूकस टाइप से बना हुआ होता है, चिपचिपाहट सी हो रही होती है, तो इस चिपचिपाहट म्यूकस टाइप जो ऑयल होता है इसके अंदर भी आपके क्या होते हैं, एंजाइम्स होते हैं जो आपको जो है ना innate immunity देते हैं, आपको हिफाजत करते हैं जर्म से या उन चीज़ों से। और आपके टीयर्स के अंदर भी ये एंजाइम्स होते हैं जो आपको immunity देते हैं और जर्म से क्या करते होते हैं, आपको सिक्योर करते होते हैं। तो मेरे ख्याल में आपको ये समझ आ गया होगा कि इसके components कौन कौन से होते हैं innate immunity के। अगर चल समझ नहीं आया तो आप लोग पूछ सकते हैं।
इसके बाद adaptive immunity के components कौन कौन से? Of course T lymphocytes, B lymphocytes और सर्कुलेटिंग एंटीबॉडीज, जो ब्लड के अंदर एंटीबॉडीज हैं, या फिर इनको हम इम्यूनोग्लोबुलिन्स भी कहते होते हैं, इम्यूनोग्लोबुलिन्स भी कहते होते हैं। सो एंटीबॉडीज या इम्यूनोग्लोबुलिन्स और बी लिम्फोसाइट्स और टी लिम्फोसाइट्स, ये किसके कंपोनेंट होते हैं? ये आपके adaptive immunity के कंपोनेंट होते होते हैं। चलिए नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट हमारे पास क्या है? नेक्स्ट इसका mechanism है। वो कहते हैं innate immunity जो है ना ये germ line encoded होती है। क्या मतलब है germ line encoded? मतलब इनकी जो जेनेटिक्स होती है, इनका जो डीएनए होता है, इन इसके डीएनए के अंदर एक चीज को इनकोड कर दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है? इनकोड। क्या चीज इनकोड कर दी जाती है कि आपने जो है ना non specific response देना, मतलब कोई भी pathogen आपके बॉडी के अंदर दाखिल हो रहा है, कोई भी pathogen आपकी बॉडी के अंदर दाखिल हो रहा है, आपने क्या करना है, उसको response देना है, इम्यून response देना है, उसको क्या कर जाके किल कर देना है। मतलब ये इनकी germ line encoded होती है, इनका जो जेनेटिक्स होता है ना, इनका जो डीएनए होता है, उसके अंदर ये बात उनको इनकोड कर दी जाती है, बता दी जाती है कि हाँ जी आप ये मेरी बात कान खोल के सुन लें कि ये आपके अंदर इनकोड कर रहा हूँ कि मैं कि कोई भी आपने pathogen देखना है, वायरस हो, बैक्टीरिया हो, कुछ भी हो, आपने उसको जैसे अपनी बॉडी में देखना है जाके उसको किल कर देना है। आपने ये नहीं कहना कि मैंने स्पेसिफिक वायरस को मारना है, मैंने स्पेसिफिक एंटीजन को मारना है, ऐसी कोई बात नहीं। आपने किसी भी pathogen को जाके देखना है तो आपने जाके उसको किल कर देना है, उसको जाके मार देना है। तो ये उसकी germ line में इनकोडेड होता है कि आपने non specific बनना है, आपने किसी स्पेसिफिक वायरस को नहीं मारना, किसी स्पेसिफिक pathogen को नहीं मारना, बल्कि आपको जो भी वायरस या pathogen दिखे आपने उसको जाके मार देना है non specific के जरिए। तो ये होता है जेनेटिक इनकोडेड, के उसके जेनेटिक में इनकोड कर दिया जाता है कि आपने non specific response देना है, कोई भी आए आपने उसको जाके क्या कर देना है, मार देना है। जबकि आपका जो ये आपका जो adaptive immunity होती है, इसमें ऐसा कुछ नहीं होता, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं होता। इसमें बल्कि क्या होता है, इसमें ये होता है कि ये आपका जो है ना ये एंटीजन को देखेगा, एंटीजन अगर इस तरह की है तो स्पेसिफिक एंटीजन के खिलाफ स्पेसिफिक एंटीबॉडी बनाएगा, अगर इस तरह की एंटीजन है तो स्पेसिफिक एंटीजन के खिलाफ स्पेसिफिक एंटीबॉडी बनाएगा, अगर एंटीजन इस तरह की है तो स्पेसिफिक एंटीजन के खिलाफ स्पेसिफिक एंटीबॉडी बनाएगा। तो इसमें क्या होती है, वेरिएशन होती है। क्या होती है? वेरिएशन होती है लिम्फोसाइट डेवलपमेंट में, यानी लिम्फोसाइट बी और टी सेल की जब ये डेवलपमेंट करता है तो उसमें वेरिएशन रखता है कि अगर इसने देखा है कि ये मैक्रोफेज था, ठीक है, इसने कोई pathogen देखा है जो कि गोल शक्ल का था, इसने देखा है तो ये टी सेल्स को इस तरह सिग्नल भेजेगा कि टी सेल्स इस तरह बनेगा कि टी टी सेल फिर इस तरह के बी सेल को एक्टिव करेगा, बी सेल इस तरह के प्लाज्मा सेल को एक्टिव करेगा कि जो एंटीबॉडी बननी है वो कुछ इस तरह की बननी है कि इसके मखसूस एंटीबॉडी ही बननी है, तो वेरिएशन बननी है। अगर इस तरह की आ गई है एंटीबॉडी तो अब ये इस तरह की एंटीबॉडी नहीं बनाएगा, बल्कि इसमें वेरिएशन करेगा और आपकी इस तरह की जो है ना ये क्या बना देगा, आपकी इस तरह की जाके जाके आपकी एंटीबॉडी बना देगा जो जाके इसको फिट कर सके, अपने अंदर बिठा सके। तो ये वही सेम बात कर रहा है कि इसमें क्या होती है, वेरिएशन होती है थ्रू वी डे जे रिकम्बिनेशन। ये मुकम्मल एक प्रोसेस होता है जिस प्रोसेस के जरिए ये वेरिएशन होती हैं। ये मुकम्मल एक टॉपिक है, डिटेल में इसको हम अगले लेक्चर में जाके पढ़ेंगे। इधर आप बस सिंपल इतना याद रख लें कि वी डे जे सेगमेंट के जरिए इसमें वेरिएशन आती हैं और स्पेसिफिक लिम्फोसाइट्स बनते हैं अगेंस्ट स्पेसिफिक एंटीजन। मेरे ख्याल में आसान सा था, आप लोगों को समझ आ गया होगा, ठीक है। तो हम ज़रा आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं कि नेक्स्ट क्या होता है। mechanism मेरे ख्याल में समझ आ गया है। अब resistance क्या होता है? Resistance ये होता है कि वो कहते हैं resistance persist through generations, does not change with an organism life time. वो कहते हैं अगर एक ऑर्गेनिज्म, लेट्स सपोज दैट ये एक ऑर्गेनिज्म है और इस जानदार के अंदर इसकी innate immunity इस तरह की है कि ये इसको कफ नहीं होती, इसको ये वाली डिजीज नहीं होती, तो इसको ये वाली डिजीज पूरी जिंदगी नहीं होगी, पूरी लाइफ टाइम उसको ये वाली डिजीज नहीं होगी। मतलब कि अगर इसके components, इसके ये innate immunity किसी एक डिजीज को नहीं होने देते, किसी एक इन्फेक्शन को नहीं होने देते, तो वो उस इन्फेक्शन को लाइफ टाइम नहीं होने देंगे, पूरी जिंदगी नहीं होने देंगे, लाइफ टाइम जब तक वो बंदा जिंदा है तब तक पूरी जिंदगी उसमें ये वाला इन्फेक्शन नहीं होने देंगे। And doesn't change with an organism, और ये रेजिस्टेंट परसिस्ट थ्रू generations. एक तो पहली बात ये हो गई कि अगर किसी डिजीज को नहीं होने दे रहे तो पूरी लाइफ टाइम नहीं होने देंगे। और दूसरी बात, अगर ये फादर था, फादर में एक डिजीज नहीं हो रही तो वही डिजीज सन में भी नहीं होगी, मतलब जनरेशन में नहीं होगी, और इस सन के मजीद आगे सन में भी नहीं होगी, इस सन के और सन में भी नहीं होगी। मतलब कि अगर एक डिजीज एक ऑर्गेनिज्म के अंदर नहीं होने दे रही है innate immunity, तो उसकी जब तक आखिरी सांस तक उसमें ये उसमें वो डिजीज नहीं होने देगी। और अगर बाप में वो डिजीज नहीं होती तो बच्चे में भी नहीं होगी, उसके बच्चे में भी नहीं होगी, उसके बच्चे में भी नहीं होगी, मतलब जनरेशन में भी ये आगे नहीं होगी। हाँ, लेकिन अगर एक innate immunity एक डिजीज को होने देती है तो वो innate, वो डिजीज उसकी पूरी लाइफ टाइम उसको होती रहेगी, उसके बच्चों को भी होगी, उसके बच्चों को भी होगी और उसके बच्चों को भी होगी। तो यही सिंपल सी बात बता रहा है कि वो क्या बता रहा है कि रेजिस्टेंट परसिस्ट थ्रू generations, कि एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में रहती है resistance. अगर मतलब एक, एक डिजीज के खिलाफ उन्होंने resistance दिखाई है कि ये डिजीज नहीं होगी तो वो डिजीज नहीं होगी। Does not change with an organism life time, मतलब उसकी लाइफ टाइम वो डिजीज उसको नहीं होने देती और ये जनरेशन में भी जाती होती है। जबकि यहाँ पर ऐसा कोई सीन नहीं है। माइक्रोबियल resistance नॉट हेरिटेबल, इसमें क्या होता है, इसमें यह होता है कि लेट्स सपोज दैट अल्लाह ना करे दोबारा किसी को कोविड हो गया है, तो कोविड होने के बाद वो अगर एक बंदे ने उसके खिलाफ, कोविड के खिलाफ क्या कर लिया, resistance कर लिया, उसके खिलाफ अपनी जो है ना उसने एंटीबॉडीज बना ली है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि ये लाइफ टाइम एंटीबॉडीज उसकी बॉडी के अंदर रहेंगी और उसको कोविड से बचाती रहेंगी। अगर एक बार कोविड हुआ है और उसके अंदर एंटीबॉडीज बनी है, उन्होंने रेसिस्ट की है और बंदा कोविड से ठीक हो गया है, तो हो सकता है उसको कुछ साल बाद, कुछ अरसे बाद दोबारा कोविड हो जाए, उसको दोबारा कोविड हो सकता है। ये नहीं कि एक बार इन्होंने कोविड को रोक लिया तो उस लाइफ टाइम रोके रखेंगी, नहीं, इसको दोबारा कोविड फिर हो सकता है। सेम यही चीज कि अगर बाप ने, अगर आपके फादर ने जो है ना कोविड के खिलाफ resistance बना ली है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि सन में भी resistance होगी, नहीं, सन में resistance नहीं होगी। इसका मतलब ये नहीं है कि उसके पोते में भी resistance नहीं होगी।
ऐसा कोई सीन नहीं है। दो बातें हैं कि अगर कोई बीमारी के खिलाफ resistance बना ली है तो ये ऐसा नहीं है कि लाइफ टाइम resistance रहेगी। पहली बात, लाइफ टाइम resistance नहीं रहेगी। दूसरी चीज कि अगर फादर ने resistance कोविड के खिलाफ कर लिया तो उसके बच्चे में resistance हो, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो ये ऐसी immunity को हम क्या कहते होते हैं, adaptive immunity कहते होते हैं कि अगर बाप में, बाप ने resistance कर ली है तो वो कुछ अरसे के लिए resistance करेगा और वो उस बाप ने जो resistance की है जिस बीमारी के खिलाफ, वो resistance अब सन में या औलाद में मुंतकिल नहीं होगी। चलें जी आगे देखें, ये जो अभी पढ़ा रहा हूँ ये इंपॉर्टेंट है, response टू pathogens. ये मैंने पहले बताया है कि आपकी जो innate immunity है इनका pathogens का response non specific होता है कि कोई भी pathogen आएगा, वायरस है, बैक्टीरिया है, आपकी बॉडी के अंदर आएगा, इन्होंने उसको जाके किल कर देना है। वायरस है, बैक्टीरिया है, कुछ भी है, फंगस है, इन्होंने जाके किल करना है, ये नहीं देखना कि कौन सा है, नो स्पेसिफिक। इसके बाद occurs rapidly minute to hours. आपको इन्फ्लेमेशन याद है कि इन्फ्लेमेशन में क्या होता था? ये let's suppose ये ब्लड वेसल है कि स्किन के आपके टिश्यूज में कहीं पर क्या हुई है, कोई कोई pathogen आके बैठ गया, कोई pathogen आके बैठ गया, तो किसी भी pathogens को जब आपके इम्यून सेल जो कि ब्लड में है, neutrophils हो गए, Macrophages हो गए, जब ये आपके टिश्यूज में pathogen को देखते थे तो ये फौरन पहले neutrophils बाहर निकल आते थे, फिर Macrophages बाहर निकल आते थे और आके इस pathogen को क्या कर देते थे, किल कर देते थे। भले ये pathogen वायरस हो, भले ये pathogen बैक्टीरिया हो, भले ये pathogen कुछ भी हो, ये जैसे ही किसी pathogen को देखते हैं तो ये जल्दी से फौरन यहाँ से बाहर निकलते हैं ब्लड वेसल से और इसको जाके किल कर देते हैं। मतलब इनका जो response होता है वो रैपिडली होता है, मिनट्स टू आवर्स होता है, जल्दी से आते हैं और जल्दी से मार देते हैं। और इनमें नो Memory response, इनमें कोई Memory response नहीं होता। ये नहीं होता कि अब neutrophils ने इनको आके मार दिया है तो अब neutrophils जो है ना याद रखेंगे कि ये pathogen जब दोबारा आएगा इसको हम मारेंगे, ऐसा कोई भी नहीं होता। इनके अंदर कोई किसी किस्म का Memory response नहीं होता। पहली बात non specific होते हैं। दूसरा रैपिड एक्शन देखते हैं, फौरन बाहर निकलते हैं और जाके किल कर देते हैं। तीसरा इनमें किसी किस्म की कोई मेमोरी नहीं होती, ये बस एक बार मारेंगे, जब दूसरी बार pathogen आएगा फिर दोबारा ये मारेंगे, तीसरी बार आएगा तीसरी बार मारेंगे। ये नहीं होता कि एक बार एक pathogen को देख लिया तो उसके खिलाफ मेमोरी बना ली तो अब उसके इंतजार में बैठे हुए हैं कि ये दोबारा आए और मैं दोबारा इसको मारूं, तो ऐसा कोई भी सीन नहीं होता। जबकि इसके बरअक्स adaptive immunity क्या होती है, हाईली स्पेसिफिक होती है। मैंने पहले कहा अगर एंटीजन इस तरह की है तो एंटीबॉडी इसके मुताबिक बनेगी, एंटीजन इस तरह की है तो एंटीबॉडी इसके मुताबिक बनेगी, स्पेसिफिक होती है। Refined over time develops over long period, इसका क्या मतलब है? सिंपल सी बात है कि एंटीबॉडीज किस तरह बनती हैं, वही डायग्राम फिर रिपीट होगी कि ये अगर आपके Macrophages है, कोई भी pathogen एंट्री ली, अब इस pathogen, ये pathogen किसको देगा, टी सेल को देगा। टी सेल किसको देंगे, बी सेल को देंगे। बी सेल किसको एक्टिव करेगा, प्लाज्मा सेल्स को एक्टिव करेगा। प्लाज्मा सेल्स किसको बनाएंगे, एंटीबॉडीज को बनाएंगे। एंटीबॉडीज फिर इस pathogen के पास आके इसको किल करेगा। तो ये सारा प्रोसेस होते हुए टाइम नहीं लगता कि pathogen को ये इंगल्फ करे, pathogen को फिर टी सेल्स को एक्टिव करे, टी सेल्स बी सेल्स को एक्टिव करें, बी सेल्स प्लाज्मा सेल्स को, प्लाज्मा सेल्स एंटीबॉडीज बनाए, एंटीबॉडीज फिर जाके मारे। तो ये कंप्लीट लंबा सा प्रोसेस हो जाता है। इसीलिए ये सारा बनते बनते क्या हो जाता है आपका ये long long time delayed response होता है। ये क्या होता है? डिलेड रिस्पॉन्स। ये देखिए हाईली स्पेसिफिक तो है लेकिन refined over time, develops over long period, और ये लॉन्ग टाइम तक होता है। Memory loss is faster and more. अब यहाँ पर क्या होता है, मेमोरी लॉस नहीं बल्कि Memory response होता है। यहाँ से कोई pathogen आया Macrophages के पास, टी सेल्स एक्टिव हुए, बी सेल्स एक्टिव हुए, बी सेल्स ने प्लाज्मा सेल्स को दिया, प्लाज्मा सेल्स ने एंटीबॉडीज बना दी, एंटीबॉडीज जाके इस pathogen को किल कर देगी। अब वो कहता है ये पहली बार हो गया, लंबा प्रोसेस था, टाइम लिया इसने, लेकिन वो कहता है दूसरी बार आपके बी सेल्स और टी सेल्स एक मेमोरी के तौर पर रह जाएंगे। एक क्या रह जाएंगे? मेमोरी के तौर पर रह जाएंगे कि let's suppose that अगर किसी इसमें मेमोरी के तौर पर रह जाएंगे कि अगर एक pathogen ने आपको अटैक किया है, एक बार इस pathogen ने अटैक किया है, तो इन्होंने मेमोरी रख लिया कि हाँ जी ये pathogen हमारा दुश्मन है। आप ये कहेंगे चलो मैंने मेमोरी रख लिया, मैंने तुम्हें याद कर लिया pathogen, तुम अब जरा आओ तो सही। अब इसने मखसूस आपको किसी मखसूस pathogen को देख लिया था इसने, कहता है जी ठीक है आप दू, दू, दूसरी बार तो आओ जरा। जैसे ये दूसरी बार इंटर होगा, अब ये दोबारा प्रोसेस ये दोबारा नहीं होगा, बल्कि इसने जैसे ही इंटर होना है टी सेल्स ने इनके खिलाफ मेमोरी बनाई हुई है, बी सेल्स ने इनके खिलाफ मेमोरी बनाई हुई है, वो इसको याद है, वो फौरन क्या बना देगी? एंटीबॉडीज, और एंटीबॉडीज फौरन जाके इसको किल कर देंगी। तो इसलिए इसका रिस्पॉन्स क्या होता है? Memory response is faster and more robust, more quick और तेज होता है। तो इसलिए वो यही सेम बात कह रहा है कि सेकंड रिस्पॉन्स इसका जो होता है एक्टिव होता है, क्योंकि मेमोरी बी और टी सेल्स बने हुए होते हैं, तो दोबारा ये सारा प्रोसेस होने की जरूरत नहीं पड़ती, बल्कि मेमोरी सेल्स इसको देखते हैं और फौरन रिस्पॉन्स शो करते हैं और इसकी क्या कर देते हैं, किलिंग करा देते हैं। ठीक है, तो मेरे ख्याल में आसान सा था और ये था भी बहुत इंपॉर्टेंट, ये वाला चीज़ जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट थी कि रिस्पॉन्स टू द pathogens बहुत इंपॉर्टेंट था ये। उसके बाद secreted proteins कि इस, इस इसमें कौन कौन सी प्रोटीन सिक्रेट होती हैं? Lysozyme, lysozyme enzymes, hydrolytic enzymes जो है ना वो सिक्रेट होते हैं। दोबारा कंप्लीमेंट सिस्टम आ गया। सी रिएक्टिव प्रोटीन्स, सीआरपी, ये अगर आपको कोई इन्फेक्शन वगैरह हुआ हो, हुआ हो तो आपकी सीआरपी जो है ना ये इंक्रीज हुई होती है, आपकी सी रिएक्टिव प्रोटीन्स आपके सीबीसी में ब्लड टेस्ट में इंक्रीज होती है। अगर आपके ब्लड टेस्ट में आपकी सीआरपी इंक्रीज हुई हुई हो, सी रिएक्टिव प्रोटीन इंक्रीज हुई हुई हो, तो आप इजीली कह सकते हैं कि इस बंदे को किसी न किसी किस्म का इन्फ्लेमेशन है। तो सी रिएक्टिव प्रोटीन एक किस्म की प्रोटीन्स हैं, जब आपको इन्फ्लेमेशन होता है तो ये यहाँ से सिक्रीट होती है। और डेफिशिएंसी ये भी प्रोटीन्स होती हैं, antimicrobial proteins होती हैं, यानी कि ये जाके जब सिक्रीट होती हैं तो आपके जो मैक्रोब्स होते हैं, जो pathogens होते हैं, उसको जाके किल कर देती हैं। साइटोकाइंस भी, ये भी antimicrobial किस्म की प्रोटीन्स होती हैं, इनका काम भी यही है कि अगर कोई pathogen आया है तो उसको किल कर देंगे। तो ये आप सिंपल से नाम याद रख लें कि लाइसोसोम्स होती हैं, कंप्लीमेंट होती हैं, सी रिएक्टिव प्रोटीन्स होती हैं, डेफिशिएंसी और साइटोकाइंस। अच्छा, इसमें क्या होता है, इसमें इम्यूनोग्लोबुलिन्स होती हैं, ऑफ कोर्स इम्यूनोग्लोबुलिन्स या फिर एंटीबॉडीज आपकी adaptive immunity में ये सिक्रीट होती रहती है। तो मेरे ख्याल में ये अच्छा आंसर था। अब जो नेक्स्ट पढ़ाने जा रहा हूँ ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। दो चीजें इंपॉर्टेंट थी, एक आपका ये रिस्पॉन्स टू pathogens और दूसरा key features in pathogen recognization.
अब ये सारा जो कह रहा है ये क्या कह रहा है, ये innate immunity में ये क्या कह रहा है, वो पता क्या कहता है, वो कहता है आपके जो Macrophages होते हैं इनके ऊपर toll like receptors होते हैं। क्या होते हैं? Toll like receptors, toll sorry sorry ये थोड़ा ये इसके ऊपर क्या होते हैं आपके toll like receptors होते हैं। अब वो कहता है कोई भी pathogen जब अंदर दाखिल होता है, कोई भी pathogen हो, तो उस पैथ जो आपकी बॉडी में दाखिल होता है तो उस pathogen के ऊपर एक स्पेशल पैटर्न होता है जिसे PAMPs कहते हैं। जिसे क्या कहते हैं? PAMPs। PAMPs का मतलब है कि pathogen, ये देखें ये लिखा हुआ है pathogen एसोसिएटेड मॉलिक्यूलर पैटर्न्स होते हैं। किसी भी बैक्टीरिया के ऊपर कोई भी pathogen दाखिल होगा तो उसके ऊपर स्पेसिफिक एक पैटर्न लगा होता है जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम क्या कहते होते हैं, PAMPs कहते होते हैं, pathogen एसोसिएटेड मॉलिक्यूलर पैटर्न्स कहते होते हैं। ठीक है, अब कोई भी pathogen दाखिल हुआ उसके ऊपर क्या लगा हुआ था, PAMPs लगे हुए थे, इस तरह के पैटर्न्स लगे हुए थे। अब जो हमारा मैक्रोफेज है, आपके मैक्रोफेज के ऊपर toll like receptors लगे होते हैं। क्या लगे होते हैं? Toll like receptors, जो कि आपके इस जो मॉलिक्यूलर पैटर्न है इसको पहचान लेता है, इसको recognize कर लेता है, इस पैटर्न को, इस PAMPs को recognize कर लेता है और कहता है कि हाँ ये हमारा दुश्मन है, हाँ जी ये कौन है, ये हमारा दुश्मन है, ये pathogen है, ये हमारे लिए खतरनाक है। तो ये क्या करता है, ये सीधा अंदर जाता है और अंदर आपके न्यूक्लियस में चला जाता है और आपके न्यूक्लियस में एक ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर पड़ा होता है NF-KB। अब NF-KB क्या होता है? Nuclear transcription factor kappa B, nuclear transcription factor. अब ये न्यूक्लियर ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर का काम, ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर कोई भी हो, ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर कोई भी हो, उसका काम क्या होता है कि ट्रांसक्रिप्शन कराएगा। मतलब डीएनए से क्या बना देगा, आरएनए बना देगा, और आरएनए से क्या बना देगा, प्रोटीन्स बना देगा। क्या बना देगा? प्रोटीन्स बना देगा। तो यहाँ पर कौन कौन सी प्रोटीन्स बनती हैं? यहाँ पर प्रोटीन्स बनती हैं इंटरल्यूकिन 1, इंटरल्यूकिन 6 और इंटरल्यूकिन 23। तो मैं रिपीट करता हूं इसको, मैं इसको रिपीट करता हूं, थोड़ा क्विक हो गया था कि कोई भी pathogen आपकी बॉडी में एंट्री करेगा तो उसके ऊपर एक स्पेशल पैटर्न होता है PAMPs, pathogen associated molecular patterns होते हैं। और आपका जो मैक्रोफेज होता है, आपकी मैक्रोफेज की सरफेस के ऊपर क्या होता है, आपकी मैक्रोफेज की सरफेस के ऊपर toll like receptors होते हैं। ठीक है, अब ये toll like receptors जो है ना, जाके इस PAMPs को recognize करेंगे। जब recognize कर लेंगे तो ये कहेंगे हाँ जी ये हमारा दुश्मन है, ये खतरनाक है। तो ये toll like receptors अंदर न्यूक्लियस में पैगाम भेजेंगे। किसमें? न्यूक्लियस में पैगाम भेजेंगे कि आप जो है ना अपने nuclear transcription factor kappa B को एक्टिव कर दें। अब आपका nuclear transcription factor kappa B active हो जाएगा, क्योंकि ये ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है तो ये ट्रांसक्रिप्शन कराएगा, मतलब डीएनए से क्या बना देगा, आरएनए, और आरएनए से क्या बना देगा, प्रोटीन्स बना देगा। और यहाँ पर कौन सी प्रोटीन्स बनती है, इंटरल्यूकिन 1, इंटरल्यूकिन 6 और इंटरल्यूकिन 23। याद कर लें इसको, 1623 की मतलब चल रहा है साल चल रहा है 1623 का, तो 1623 से याद कर लें। अब ये जो इंटरल्यूकिन बनते हैं ये सारे इंटरल्यूकिन किसके पास जाते हैं, इसी pathogen के पास जाते हैं और इस pathogen को जाके क्या कर देते हैं, किल कर देते हैं। तो ये सारा प्रोसेस इस तरह का होता है। कैसे कि कोई pathogen आया तो उस pathogen के ऊपर PAMPs यानी pathogen associated molecular patterns होते हैं, आपका जो मैक्रोफेज होता है उसके ऊपर toll like receptors होते हैं, आपके ये toll like receptors जो है ना उसको जाके रिकग्नाइज कर लेते हैं। जब पहचान लेते हैं तो कहते हैं कि न्यूक्लियस को हाँ जी ये खतरनाक है, आप जरा ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर कैपा बी को एक्टिव करें। ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर कैपा बी एक ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है जो ट्रांसक्रिप्शन कराता है, मतलब डीएनए से आरएनए बनवाता है, फिर आरएनए से प्रोटीन्स बनती हैं, और कौन कौन सी प्रोटीन्स बनती है, इंटरल्यूकिन 6, इंटरल्यूकिन 1, इंटरल्यूकिन 6 और इंटरल्यूकिन 23। अब यही प्रोटीन्स जाके आपके pathogen को जाके क्या कर देती हैं, किल कर देती है। तो इस तरह का ये आपका सारा प्रोसेस होता है। और ये याद करने के लिए आप ये 1623 याद कर लें, ये सदी के तौर पर आपको याद रहेगा, ठीक है। अब हम जो है ना ज़रा इसकी रीडिंग कर लेते हैं कि ये इसमें क्या लिखा हुआ है, इसमें ये क्या बता रहा है। चलें जी, इसकी हम ज़रा रीडिंग कर लेते हैं कि ये क्या बता रहा है। जस्ट सेकंड मैं इसको रिमूव कर लूँ। अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो आप अपना क्वेश्चन जो है ना वो पूछ लें मुझसे ना, इस वक्त जितनी देर मैं इसको क्लियर आउट करता हूँ। चलें, I think कोई क्वेश्चन नहीं है, तो चलें मूव करें, इसको पढ़ते हैं। Toll like receptors जो कि आपके मैक्रोफेज के ऊपर लगे होते हैं, पैटर्न recognition receptors, ये रिसेप्टर होते हैं जो पैटर्न को क्या करते हैं, रिकग्नाइज करते हैं। कौन से पैटर्न को, PAMPs के पैटर्न को, जो pathogens का पैटर्न होता है उस पैटर्न को रिकग्नाइज करते हैं। That recognize pathogen associated molecular patterns PAMPs and lead to activation of NF kappa B. तो NF kappa B active हो जाता है, और जब NF kappa B active होता है तो वो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है, डीएनए से ट्रांसक्रिप्शन करा के आरएनए बना देगा, आरएनए से आपकी प्रोटीन्स बना देगा, और कौन कौन सी प्रोटीन्स बनाएगा, इंटरल्यूकिन 1, इंटरल्यूकिन 6 और इंटरल्यूकिन 23। ये प्रोटीन्स बन के जब जाती हैं तो फिर आपके इसी pathogen PAMPs के पास आती है और इसको आके किल कर देती है। तो ये वही सेम वही बात बता रहा है जो मैंने आपको पहले समझा दी है, तो दोबारा भी रिपीट कर दिया, मेरे ख्याल में ये अब आपके लिए आसान सब हो गया होगा। अब आगे, आगे वो क्या कहता है, आगे कहता है कि एग्जाम्पल्स ऑफ PAMPs, मतलब वो कौन कौन से ऑर्गेनिजम्स हैं जिनके ऊपर ये वाला पैटर्न मौजूद होता है। इंक्लूड्स लाइपोपॉलीसैकेराइड्स, यानी ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया जितने भी हैं, लाइपोपॉलीसैकेराइड्स वाले ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया जितने भी हैं उनके ऊपर ये PAMPs पैटर्न होता है, और Macrophages इन PAMPs पैटर्न को toll like receptor की मदद से रिकग्नाइज करके अपना एक्शन देते हैं। फ्लैजेलेंट बैक्टीरिया हो गया, उनके ऊपर भी PAMPs के वाला पैटर्न होता है। और न्यूक्लिक एसिड वायरसेस, वायरसेस जितने भी होते हैं उनके, ये let's suppose virus है तो उनके दरमियान में क्या होता है, न्यूक्लिक एसिड होता है, यानी या डीएनए होता है या आरएनए होता है, और उसकी सराउंडिंग ये सारी किसकी होती है, प्रोटीन्स की बनी होती है। तो वही बात कर रहे हैं कि वायरसेस जितने भी हैं उनके ऊपर भी क्या होता है, PAMPs के पैटर्न्स होते हैं, और Macrophages toll like receptor के जरिए पैटर्न्स को पहचानते हैं और आके वो सारा काम कराते हैं जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले समझाया है, और ये सारा कुछ होता है। उसके बाद ये तो था आपका जो है ना innate immunity का प्रोसेस जो भी था। Adaptive immunity में क्या होता है, ऑफ कोर्स मैंने थोड़ी देर पहले बताया है कि इधर pathogen था, मैक्रोफेज में आया, टी सेल्स के पास गया, टी सेल्स ने बी सेल्स को दिया, बी सेल्स ने प्लाज्मा सेल्स को दिया, प्लाज्मा सेल्स ने एंटीबॉडीज बनाई, एंटीबॉडीज इसी pathogen को जाके किल कर देती हैं। अब वो कहता है कि बी और टी सेल्स फिर क्या बन के रह जाते हैं, मेमोरी सेल्स बन के रह जाती हैं। जब दोबारा सेम जो है ना आपका एंटीजन आएगा तो ये सारा प्रोसेस होने की जरूरत नहीं है, बल्कि ये एक्टिव हुए पड़े हैं, ये कहते हैं हम्म, आओ तुम जरा, पिछली बार भी तुम नुकसान दे गए थे, तो ये जैसे आता है तो उसको पकड़ के क्या कर देते हैं, किल कर देते हैं, जल्दी से एंटीबॉडीज बनवा के इसको क्या कर देते हैं, किल कर देते हैं। Activated B and T cells subsequent exposure to previously encountered antigen. वही बात के जो पहले एक बार एंटीजन आ चुकी थी उसके खिलाफ मेमोरी सेल्स बन चुके थे, अब प्रीवियसली एंटीजन यानी जो पहले आई थी अब जब दोबारा आएगी वो उसको पकड़ लेंगे और उसको क्या करेंगे, आओ जरा हम आपसे गपशप करते हैं और उसको मार देंगे। और ये दूसरा रिस्पॉन्स क्या होता है, स्ट्रॉन्गर और क्विकर इम्यून रिस्पॉन्स होता है। ऑफकोर्स क्योंकि मेमोरी सेल्स बन चुके हैं तो ये दोबारा सारा प्रोसेस होने की जरूरत नहीं है, तो मेमोरी सेल जल्दी से जाके एंटीबायोटिक्स बनवा के इसको किल करा देंगे, दोबारा ये सारा प्रोसेस जो है ये दोबारा रिपीट होने की जरूरत नहीं है। तो ये रिस्पॉन्स तेज़ होता है और क्विक होता है और जल्दी से वो इसकी जाके क्या करा देता है, किलिंग करा देता है। तो मेरे ख्याल में आप लोगों को समझ आ गया होगा ये सारा innate immunity और adaptive immunity क्या था। इसमें जो मेन काम की चीज़ें थी वो कौन कौन सी थी जो आपको याद करनी थी, वो आपको जो याद करने वाली चीज़ें थी उसमें ये इंपॉर्टेंट था, ये वाला सारा इंपॉर्टेंट था, ठीक है, ये आपका सारा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इसके बाद आपका ये वाला सारा इंपॉर्टेंट है, टू मच इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद कर लें, ठीक है। और ये वाला भी इंपॉर्टेंट था, ये टू मच इंपॉर्टेंट था। उसके अलावा मेरे ख्याल में और कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये वाला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। बाकी इंपॉर्टेंट अगर आप याद करना चाहते हैं तो याद कर लें, लेकिन ये वाला टू मच इंपॉर्टेंट था, ठीक है। अगर आप लोगों को कोई क्वेश्चन है तो आप लोग पूछ सकते हैं, अगर कोई क्वेश्चन नहीं है तो हमारा ये ख़त्म हो चुका है। तो हम अगला टॉपिक स्टार्ट करते हैं, जो कि हमारा अगला टॉपिक कौन सा है, हमारा अगला टॉपिक है जी major histocompatibility complex type one and type two. काफ़ी है, चलें ठीक है जी, आज के दिन के लिए इस लेक्चर में काफ़ी है। फिर चलें अगले लेक्चर में major histocompatibility complex one and two करेंगे, और वो थोड़ा लेंथी भी है तो हम फिर उसको कल करेंगे। ओके जी, अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।